दोस्तों, कल हमारी टीम के द्वारा यूट्यूब के कम्युनिटी पोस्ट के ऊपर एक क्वेश्चन पूछा गया आप सभी से, आप लोगों ने उसका आंसर भी दिया, पर एक्चुअल में ना काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को इसके रिगार्डिंग बहुत कंफ्यूजन होगी, तो थोड़ा सा मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो, यहाँ पर सवाल क्या था कि यहाँ पर कौन सी हमारी ऐसी स्टेट है जिसका इंटरनेशनल बॉर्डर टच होता है, मतलब विच हैज़ इंटरनेशनल बॉर्डर, तीन साइड के ऊपर इंटरनेशनल बॉर्डर है। तो काफ़ी सारे बच्चों ने ना इसका ना जल्दबाजी के अंदर आंसर कर दिया, उस चक्कर में उनका क्वेश्चन हो गया गलत। देखो, जब भी मैं अपनी सी सेट की क्लासेस भी लेता हूँ ना, तो वहाँ पर भी स्टूडेंट्स को बोलता हूँ कि क्वेश्चंस हमें जल्दी आंसर करने हैं, जल्दी मतलब तेज़ी से सॉल्व करने की कोशिश करनी है ताकि हमारा टाइम बचे। पर कभी भी क्वेश्चन आपको जल्दबाजी के अंदर बिल्कुल भी नहीं करना, ठीक है। तो जल्दी करो, जल्दबाजी मत करो। यहाँ पर जिन बच्चों ने इसका गलत आंसर दिया है ना, उनके केस में यही हुआ है कि बिना पढ़े या फिर कम, अ, जल्दबाजी में पढ़ते हुए उन्होंने क्वेश्चन का आंसर कर दिया। तो देखो, स-, ध्यान से समझो, क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सी ऐसी स्टेट है जिसकी इंटरनेशनल बॉडी है तीनों साइड के ऊपर। यही क्वेश्चन है। कहीं पर भी उसने ये बोला कि तीन कंट्रीज के साथ बॉर्डर टच होता है, नहीं, बिल्कुल भी ये बात नहीं बोली। उसने बोला कि किस स्टेट की इंटरनेशनल बॉडी तीन साइड्स के ऊपर है, मतलब इंटरनेशनल बाउंड्री है किसके साथ। तो यहाँ पे आप नोटिस करो, ये रहा आपका त्रिपुरा। अब त्रिपुरा का आप च-, चेक करो, नदर्न साइड के ऊपर भी, वेस्टर्न साइड के ऊपर भी और सदर्न साइड के ऊपर भी, तीनों साइड के ऊपर यहाँ पे आपको इंटरनेशनल बाउंड्री देखने को मिल जाती है। क्या ये चीज़ वेस्ट बंगाल के लिए ट्रू है? नहीं। यहाँ वेस्टर्न साइड देख लो, नहीं। नदर्न साइड पे भी मेजरली यहाँ पे नहीं कोई इंटरनेशनल बॉर्डर, यहाँ पे भी, आ, सदर्न साइड पे भी ऐसा नहीं देखने को मिलता, ईस्टर्न साइड पे बिल्कुल है। तो यहाँ पे जो बाकी ऑप्शन है ना वो ठीक नहीं बनेंगे, यहाँ पे सही आंसर इसका सी त्रिपुरा ही आएगा। Getting the point. तो ये नहीं लिखा कि तीन कंट्री के साथ बॉर्डर कौन सी स्टेट टच कर रही है, नहीं, उसने लिखा इंटरनेशनल बॉर्डर बाउंड्री है ऑन इट्स थ्री साइड्स। तो बहुत ध्यान से पढ़ना है क्वेश्चंस के अंदर कि क्या पूछा जा रहा है। जल्दबाजी में पढ़ोगे, पक्की बात है आपने सोचा होगा यार कि मैं तो ठीक कराया और मुझे प्लस टू मार्क्स मिल जाएंगे, पर एक्चुअल में जल्दबाजी में पढ़ा हुआ सवाल हमेशा पॉइंट सिक्स सिक्स नेगेटिव में लेकर आता है। तो क्वेश्चन हाँ जल्दी करो पर जल्दबाजी नहीं। तो I hope आपको आज का लेसन अच्छे से मिल गया होगा, राइट। तो दोस्तों डेट है आज की 28 September 2023 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर News Discussion के अंदर। इसको स्टार्ट करें। देखो आज 28 September है, आप जानते भी होंगे कि आज हमारे जो शहीद आजम है भगत सिंह जी, उनका जन्म दिवस है। हंड्रेड सिक्सटीन्थ बर्थ एनिवर्सरी आज उनकी है, ठीक है ना। और देखो सेक्रीफाइस का अगर कोई मैं प्राइम एग्जांपल मुझे दिमाग में आता है ना, तो डेफिनेटली वो सरदार भगत सिंह जी का ही आता है, ठीक है ना। कितनी कम उम्र के अंदर अपने देश के लिए कुर्बानी देना, ये अपने आप में बहुत कम ऐसी मिसालें हमें देखने को मिलती हैं। तो डेफिनेटली इनकी ज़िंदगी से हमें बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है। Plus at the same time आपको क्या करना है, आपके लिए आज का Homework यही रहेगा कि आप अपनी हिस्ट्री बुक्स को ओपन करोगे और जो रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज वाला टॉपिक है ना, उसको यहाँ पे आज अपने रिवाइज करना है, राइट। उसी तरह से हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं डॉक्टर एस जयशंकर जी, उन्होंने भी कुछ बात करी है कनाडा के रिस्पेक्ट के अंदर कि इंडिया की बिल्कुल भी ऐसी कोई पॉलिसी नहीं होती कि बाहरी सॉइल के ऊपर जो जॉब्स क्रिएट करें, पर कनाडा जैसी कंट्रीज ये चीज़ कर रही हैं, ठीक है ना। और बहुत सारे ना कि उनके पास कोई प्रॉपर इन्फॉर्मेशन है नहीं और हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, उनको अगर कुछ करना है तो प्रॉपरली इन्फॉर्मेशन दें। At the same time India ऐसी पॉलिसीज में बिलीव ही नहीं करता है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी बोला कि कनाडा के अंदर एक्सट्रीमिज्म और बाकी सारी चीज़ें पनपती देखने को मिल रही हैं, राइट। तो इस तरह के कुछ बहुत और भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं जिनको आज हम डिस्कस करेंगे। एक टॉपिक हम समझते हैं थोड़ा लिथियम रिजर्व्स के बारे में। देखो लिथियम के बारे में ना आप अच्छे से जानते होंगे, कई बार मैंने प्रीलिम बूस्टर के अंदर भी डिस्कशन किया। लिथियम आज के टाइम के ऊपर ना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारे पास रॉ मटेरियल बन चुका है। क्यों? क्योंकि देखो फॉर एग्जांपल अगर आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बनाने हैं तो उसकी बैटरीज बनानी है, उसके लिए रॉ मटेरियल जो है ना वो लिथियम ही यूज होता है। इसके अलावा भी लिथियम ना बहुत सारे और चीज़ों के अंदर आपका यूजेज इसका देखने को मिल जाता है। होता क्या है ना, जो इनकी बैटरीज होती हैं लिथियम आयन बैटरीज, इनकी एनर्जी डेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है ना। कल को पूछ सकता है यूपीएससी, कल को यहाँ पे लो लिख देगा तो नहीं, यहाँ पे एनर्जी डेंसिटी इनकी बहुत हाई होती है, जिसकी वजह से पावर टू वेट रेशियो इनका काफ़ी बढ़ जाता है। इसके साथ ही साथ ठीक है डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर्स के अंदर भी काम कर सकते हैं, एनर्जी एफिशिएंट होते हैं। तो जैसे जैसे हम सोच रहे हैं ना कि आने वाले टाइम के अंदर हम अपने इन्वायरमेंटल गोल्स को कंप्लीट करेंगे, वहां पर लिथियम का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है। मैंने आपको लिथियम ट्रायंगल भी समझाया हुआ है, ठीक है ना, अर्जेंटीना, बोलीविया, चिली, याद है ना। तो वो वाला मैंने एरिया भी बताया था साउथ अमेरिका वाला, कि यहाँ पर ये आपको लिथियम रिजर्व्स काफी अच्छे खासे देखने को मिल जाते हैं। अब याद करो पिछला साल, पिछला साल नहीं, इनफैक्ट इसी साल की स्टार्टिंग की बात है, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर ना रियासी डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पर पहली बार मतलब हमें डिस्कवर हुए थे कुछ लिथियम रिजर्व्स इंडिया के अंदर। किसने डिस्कवर किए थे? GSI, geological survey of India, इनके द्वारा यहाँ पे रिजर्व्स यहाँ पे ढूंढे गए थे, ठीक है ना। और साथ ही साथ इंडिया का जो प्लान है कि 30% बाय 2030 इलेक्ट्रिक व्हीकल पेनिट्रेशन होना चाहिए, तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। इसके बाद अगर आप नोटिस करोगे ना, जम्मू एंड कश्मीर के बाद जो हमारा राजस्थान का नागौर डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है ना, वहाँ के रिवांत हिल्स है दिगाना के अंदर, वहां पर भी ये चीज़ हमें पाई गई थी। तो कहीं ना कहीं अगर इतने अच्छे खासे हमें मिल रहे हैं तो 80% कंट्री की डिमांड को यहाँ से मीट किया जा सकता है। तो ये की अच्छी बात है। अब क्या हुआ है रिसेंटली हमारी सरकार ने सोच लिया है कि हम जो लिथियम रिजर्व्स है ना उनकी ऑक्शनिंग करेंगे जम्मू एंड कश्मीर के अंदर बहुत ही जल्दी। तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। बाकी मैंने थोड़े टाइम पहले आपको क्रिटिकल मिनरल्स रिपोर्ट के बारे में भी समझाया था, तो वो भी आप डेफिनेटली आपने याद ही होगी। क्रिटिकल मिनरल्स के बारे में भी हमारी सरकार ने एक लिस्ट जारी करी है कि ये है क्रिटिकल मिनरल्स, वो मिनरल्स जो कहीं ना कहीं हमारी देश की इकोनॉमिक डेवलपमेंट एंड जो सिक्योरिटी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनको नाम दिया था क्या, क्रिटिकल मिनरल्स का नाम दिया था। तो ये भी हम ऑलरेडी डिस्कस कर ही चुके हैं। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे चलते हैं, दैट इज आफ्सपा। देखो आफ्सपा के बारे में भी आप जानते होंगे, ठीक है ना। आफ्सपा क्या है? Armed forces special powers act, ठीक है ना, ये लिखा armed forces special powers act.
दरअसल में होता क्या है ना, एक्चुअल में मैं थोड़ा सा आपको हिस्ट्री में लेके चलता हूँ। 1942 के अंदर ना आपको क्विट इंडिया मूवमेंट देखने को मिलती है। उस टाइम के ऊपर ना जो ब्रिटिशर्स हैं वो यहाँ पर आफस्पा लगाते हैं, ठीक है ना, ताकि कहीं ना कहीं ना जो एक तरह से उनके अगेंस्ट जो रिवोल्ट हुआ था उसको एक तरह से दबाया जा पाए। चलो ये तो बिफोर इंडिपेंडेंस की बात हुई, पर आफ्टर इंडिपेंडेंस ना 1958 के अंदर हमें नागालैंड ना, नागा इंसर्जेंसी बहुत बढ़ती हुई देखने को मिल जाती है। तब उस टाइम के ऊपर इसको यूज़ किया जाता है। तब कहीं ना कहीं ना इस एक्ट को इनेक्ट किया गया था 1958 के अंदर। गेटिंग द पॉइंट. यहाँ पर क्या होता है ना, हमारे जो आर्म्ड फोर्सेज होती हैं उनके पास थोड़ी सी ज़्यादा पावर्स आ जाती हैं, उनके पास एक्सेप्शनल पावर्स आ जाती हैं, उनके पास अच्छी खासी इम्यूनिटी आ जाती है। किस तरह की इम्यूनिटी कि देखो कुछ ना यहाँ पर डिस्टर्ब्ड एरियाज होते हैं। दरअसल में ये जो एक्ट है ना, इसी का अगर आप सेक्शंस को खोलोगे तो आपको जो सेक्शन थ्री है वहां पर डिस्टर्ब्ड एरिया करके एक जिक्र है। अगर कोई एरिया के अंदर हमें लगता है कि यार यहाँ पे ना इश्यूज चल रहे हैं तो उस एरिया को डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित किया जा सकता है। उस हिसाब से फिर वहाँ पे जो आर्म्ड फोर्सेज हैं उनके पास कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इम्यूनिटी आ जाएंगी। सर किस तरह की इम्यूनिटी आ जाएंगी? देखो वो जाके ना अगर वो चाहें तो कहीं ना कहीं अगर उनको लगता है किसी के ऊपर सस्पिशन है, किसी के ऊपर शक है, तो उसको अरेस्ट किया जा सकता है बिना किसी वारंट के। कल को किसी जगह पे जाके उन्होंने छानबीन करनी है, कुछ सर्च करना है, तो वो भी किया जा सकता है बिना किसी छानबीन के। गेटिंग द पॉइंट. तो इस तरह की चीज़ें करी जा सकती हैं। कई बार ना इवन वो गैदरिंग वगैरह को भी रोक सकते हैं कि मान लो पाँच से ज़्यादा लोग एक जगह पे नहीं इकट्ठा हो सकते, चार से ज़्यादा लोग इकट्ठे नहीं हो सकते, फोर्स यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो यहाँ पर ना काफ़ी बार आर्म्ड फोर्सेस इनको डेफिनेटली नेशनल सिक्योरिटी के लिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, पर कई बार ना यहाँ पर इल्ज़ाम ये लगाए जाते हैं कि यहाँ पर ह्यूमन राइट्स का वायोलेशन हो रहा है क्योंकि हमने आर्म्ड फोर्सेस को ज़्यादा पावर दे दी। ये देखो दोनों साइड ऑफ द स्टोरी है, ठीक है, पॉजिटिव और नेगेटिव। आप लोग अपने इंटरनल सिक्योरिटी के अंदर जो मेंस का सिलेबस है उसके अंदर ये चीज़ पढ़ोगे भी। तो अभी क्या हुआ है ना, इस पर्टिकुलर एक्ट को जो आफ्सपा है वो छः महीने के लिए मणिपुर के हिल डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर एक्सटेंड कर दिया गया है, क्योंकि देखो यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है। तो कहीं ना कहीं वहाँ की जो आर्म मतलब आर्म्ड फोर्सेस को वहाँ पर ज़्यादा पावर्स देने की बात करी गई है छः महीने के लिए, ताकि कहीं ना कहीं इस चीज़ को टैकल किया जा पाए। गेटिंग द पॉइंट. तो ये चीज़ आपको थोड़ा पता होनी चाहिए। एक चीज़ और ध्यान में रखना कि यहाँ पर ना किसके द्वारा ये चीज़ करी जा सकती है। तो देखो एक तो हमारे जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकती है जो कि हमारी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है वहाँ पे। इसके साथ ही साथ अगर आपके स्टेट के जो गवर्नर वगैरह हैं वो यहाँ पर भी इनको डिस्टर्ब्ड एरिया वगैरह घोषित कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। आगे बढ़े उससे पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। देखो यूपीएससी प्रारंभ जो कि हमारा तीन साल का प्रोग्राम है, ठीक है ना, उसकी आप जानते थे कि सात दिन की क्लासेस उसकी फ्री हैं। तो पच्चीस सितंबर से ये कोर्स स्टार्ट हो चुका है, कुछ बेसिक क्लासेस हो भी चुकी हैं, आने वाले दिनों के अंदर कुछ और भी क्लासेस हैं। तो आप डेफिनेटली हमारे नीचे मैं कमेंट्स के अंदर लिंक भी दे दूंगा, उस लिंक पर जाकर आप कहीं ना कहीं चेक कर सकते हो कि किस तरह की क्वालिटी ऑफ लेक्चर्स कैसे चल रही है, कैसा शेड्यूल होगा, किस तरह से प्रॉपर जो सिलेबस है ना कंप्लीट कवरेज कैसे कराया जाएगा एक स्टेप वाइज मैनर के अंदर, ठीक है। बहुत ही प्लान्ड वे के अंदर ये चीज़ करी जा रही है ताकि आपको ना किसी भी स्टेप के अंदर कोई भी दिक्कत ना आए एंड आप इस एग्जाम को अच्छे से क्रैक कर पाओ। तो डेफिनेटली सात दिन की क्लासेस फ्री हैं, तो जाके आप इनको चेक करना, मैं नीचे कमेंट्स में इसका लिंक दे दूंगा। आगे चलते हैं, Discuss कर लेते हैं एक टॉपिक एंजल टैक्स के बारे में। अब सर ये क्या है एंजल टैक्स, देखो समझने की कोशिश करना। मान लो एक पर्सन है, ठीक है, इसका नाम वैभव रख लेते हैं, ठीक है ना। मान लो वैभव ने क्या किया, वैभव ने ना एक अपनी कोई कंपनी स्टार्ट करी, ठीक है। अब कंपनी स्टार्ट करी, भैया कंपनी चलाने के लिए चाहिए होता है पैसा, बिल्कुल स्टार्टिंग ही है कंपनी, अभी कोई कंपनी बड़ी नहीं हुई, कंपनी बिल्कुल छोटी सी कंपनी है। अब उस टाइम के ऊपर ना इसको कोई पैसा नहीं देगा। देखो जो बड़ी कंपनी होती है ना, जैसे फॉर एग्जांपल रिलायंस है, अब रिलायंस को पैसा चाहिए तो मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, उनकी अच्छा खासा ट्रस्ट है, अच्छा खासा, ठीक है ना, बहुत सारी चीज़ें हैं उनके पास। पर एक छोटी कंपनी जो बिल्कुल स्टार्ट हुई है ना, उसको पैसा लेने के अंदर या पैसा रेस करने के अंदर बड़ी दिक्कत आती है। ऐसे समय के अंदर ना कोई इसको पैसा दे दे तो कहीं ना कहीं वो उसके लिए ना एक परी से कम नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पर कोई पर्सन मान लो आ जाता है, तो वो क्या वैभव के लिए एक एंजल नहीं हुआ? बिल्कुल हुआ, क्योंकि उस पर्सन ने ना उस समय के ऊपर इन्वेस्ट किया जब उसकी कंपनी बिल्कुल छोटी है, जब उसके ऊपर बिल्कुल ना कोई भरोसा कर ही नहीं रहा। ऐसे टाइम के ऊपर कोई पर्सन आके आपके ऊपर भरोसा करता है और आपकी कंपनी के अंदर इन्वेस्ट करता है, तो ये दिखाता है कि सामने वाला बंदा तो एक परी की तरह सा ही है। तो इसी चीज को बोलते हैं एंजल इन्वेस्टर, ठीक है, क्योंकि इन्वेस्ट किया ना इसलिए इसका नाम क्या हो गया, एंजल इन्वेस्टर, ठीक है। अब पता क्या होता है, अगर मान लो ये पैसा अपना यहाँ पर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो जनरली तो इनके ऊपर कोई टैक्स नहीं लगता, पर कुछ केसेस के ऊपर टैक्स लगेगा। मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो मान लो, अगर मान लो जो ये जो स्टार्टअप है ये तो अभी लिस्ट नहीं ना हुआ, लिस्ट मतलब शेयर मार्केट के ऊपर थोड़ी है, ये तो अनलिस्टेड है ना, बिल्कुल ठीक बात है। अगर मान लो इस स्टार्टअप को पचास करोड़ की इन्वेस्टमेंट दी, वैभव को पचास करोड़ की इन्वेस्टमेंट दी और एक लाख के शेयर दिए, मतलब एक शेयर का दाम है पांच हजार और उसने कितने शेयर दिए, एक लाख, तो नेट वैल्यू क्या होगी, ये होगी पचास करोड़। मल्टीप्लाई कर लो एक लाख को पांच हजार के साथ, ये हो गया पचास करोड़, इस तरह से दिया। पर कहीं ना कहीं अगर ऐसा पाया जाता है कि मार्केट में जो एक्चुअली फेयर मार्केट वैल्यू, जो असल में उस कंपनी की वैल्यू कितनी थी, बीस करोड़, पर इस बंदे ने कितने पैसा इन्वेस्ट कर दिया, पचास करोड़, तो आपको नहीं लगता कि एक्चुअल में उसकी वर्थ थी, मतलब किसी के वो बोलते हैं ना कि तेरी औकात क्या है, तो मान लो उस कंपनी की औकात थी एक तरह से बीस करोड़, पर सामने वाले ने उसके अंदर पैसा डाल दिया या उसने बोला कि नहीं तुम्हारी तो औकात पचास करोड़ की है, तो आप नहीं नोटिस कर रहे यार ये तीस करोड़ तो कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा डाल दिया इसमें, बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पर ना फेयर मार्केट वैल्यू से एक्सेस वैल्यू कितनी डाली है, तीस करोड़ डाली गई है। अब ये तीस करोड़ के ऊपर ना यहाँ पर टैक्स लगेगा। गेटिंग द पॉइंट? मैं ये नहीं कह रहा पचास करोड़ के ऊपर टैक्स, नहीं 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 बिल्कुल नहीं। जो एक्सेस ऑफ मार्केट वैल्यू था, excess of fair market value, यानी कि जो तीस करोड़ था ना उसके ऊपर टैक्स लगेगा। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर ऐसा क्यों, इसके ऊपर टैक्स क्यों लगा रहे हैं, ये तो एक अच्छी बात है कि एंजल इन्वेस्टर आके पैसा डाल रहा है। देखो एक्चुअल में हुआ क्या है ना, कुछ ऐसे केसेस देखने को मिले हैं कि जब आप Market value, fair market value से ऊपर की वैल्यू देते हो और कहीं ना कहीं मनी लॉन्ड्रिंग की कोशिश करी जाती है, क्योंकि बात वही है, हो सकता है उस एंजल इन्वेस्टर के पास बहुत सारा पैसा हो, वो कहीं ना कहीं अपने काले धन को उसको वाइट करने की कोशिश कर रहा हो, मनी लॉन्ड्रिंग करने की कोशिश कर रहा हो, तो यहाँ पर इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं। तो यहाँ पर इस वजह से ना इसको एंजल टैक्स लगाया गया है। तो ये इसका पॉजिटिव है कि क्यों लगाया जा रहा है। क्रिटिसिज्म कुछ लोग इस तरह से करते हैं, यार कहीं ना कहीं ना स्टार्टअप्स को अच्छा खासा पैसा मिलना था, अब उनको उतनी वर्थ नहीं मिल पाती, क्योंकि ये तो वैभव को तो अच्छा ही लगेगा ना कि यार 20 करोड़ की जगह कोई बंदा 50 करोड़ डाल दे, है कि नहीं। पर अब कम, अब जो सामने वाला था एंजल इन्वेस्टर था, वो सोचेगा नहीं यार अगर मैं 50 करोड़ डालूंगा तो मुझे 30 करोड़ के ऊपर टैक्स देना पड़ेगा, तो वो सोचेगा कि यार कम से कम इसकी वैल्यू दूं। तो ये चीज़ हमें थोड़ी सी पता होनी चाहिए। तो अभी पता क्या हुआ है, जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है उसने क्या किया, उसने कुछ नए एंजल टैक्स रूल्स लेके आए हैं। आपको डिटेल में नहीं जानने की ये रूल्स क्या है, पर यहाँ पर इन्होंने क्या किया है ना, इन्होंने तरीका थोड़ा आसान कर दिया है। एक्चुअल में आप नोटिस करो, ये वैल्यू फाइंड करना अपने आप में बहुत मुश्किल है कि एक्चुअल में इसकी फेयर मार्केट वैल्यू 20 करोड़ है, 30 करोड़ है, कितनी है, ये फाइंड करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसके लिए इन्होंने थोड़ा तरीका थोड़ा आसान किया है, 5 तरह के सिस्टम लेके आए हैं, ठीक है, एंड साथ ही साथ इनका प्रोसेस भी थोड़ा सा आसान कर दिया है। तो कुछ यहाँ पे central board of direct taxes के द्वारा थोड़े रूल्स को चेंज किया गया है, कैसे इनकी वैल्यूएशन करनी है, क्योंकि ये काफ़ी अपने आप में काफ़ी मुश्किल काम था। तो 5 मेथड्स हैं, आपको बिल्कुल नहीं जानने क्या मेथड्स हैं, ये देखो अपने आप में ना, फिर आप फाइनेंस की फील्ड में ना आप, आ, आपको ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन करनी पड़ेगी, तब जाके ये चीज़ आपको समझ आएगी। तो उसको आपको वो यूपीएससी के लिए नॉट रेलेवेंट, बट आपको एक आइडिया होना चाहिए कि यहाँ पर थोड़ी क्लैरिटी बन जाएगी, तो इस वजह से ये चीज़ हेल्पफुल हो जाएगी। बाकी एंजल टैक्स को आप नोटिस करोगे तो नेट इन्वेस्टमेंट के ऊपर 30% हमें देखने को मिलता है, जो कि फेयर मार्केट वैल्यू से ऊपर होता है ना, उसके ऊपर 30% लगेगा। यहाँ पर पहले क्या होता था, सिर्फ रेजिडेंट इन्वेस्टर के ऊपर होता था, पर जो फाइनेंस एक्ट 2023 था उसने बोला कि नहीं, जो नॉन रेजिडेंट इन्वेस्टर है ना उसके ऊपर भी अप्रैल 1 2024 से ये टैक्स लगने लग जाए। तो ये था एंजल टैक्स के बारे में। आगे बढ़ते हैं एंड स्कीम के बारे में जान लेते हैं, R O D T E P। इसका मीनिंग क्या है, remission of duties and taxes on exported product scheme. तो थोड़ा इसको जानने की कोशिश करते हैं। देखो मान लो कि एक पर्सन है, ठीक है, फिर से इसका नाम क्या अज्यूम कर लेते हैं, लेट्स से इसका नाम वैभव ही है, ठीक है। ये चाहता है कि यार मैं कोई चीज़ एक्सपोर्ट करूं। अब एक्सपोर्ट करेगा इंडिया से कोई चीज़ मान लो दूसरी कंट्री भेजेगा, तो क्या इंडिया के लिए अच्छी बात है बुरी बात है? द आंसर इज अच्छी बात है। कहीं ना कहीं ये जो सामान बाहर बेचेगा, बदले में इसको पैसा मिलेगा, ठीक है ना, कुछ डॉलर्स वगैरह अच्छे खासे ये अर्न कर पाएगा। तो सरकार क्या करेगी, इसको कुछ बेनिफिट्स देने की कोशिश करेगी कि हाँ भैया वैभव आप ना थोड़े और अच्छे से काम करो और एक्सपोर्ट करो और एक्सपोर्ट करो। करेगी या नहीं करेगी? बिल्कुल करेगी। अब इस वजह से क्या होता है ना, यहाँ पर सरकार कुछ ना कुछ इनको स्कीम्स ऐसी कुछ पॉलिसीज इनके लिए बनाती हैं ताकि ये और एक्सपोर्ट कर पाएँ। तो हुआ क्या था ना, हमारे पास एक स्कीम थी M E I S, merchandise export from India scheme. हमारी ये स्कीम चल रही थी बढ़िया।
और दिक्कत पता क्या आ गई? दिक्कत आ गई डब्ल्यूटीओ के अंदर। अब आप खुद सोचो, अगर सरकार ने वैभव को बहुत ज़्यादा सपोर्ट दे दिया तो क्या होगा उस केस के अंदर? उस केस के अंदर जो वैभव का प्रोडक्ट था ना, वो इंटरनेशनल मार्केट के अंदर बहुत सस्ता हो जाएगा। हो जाएगा नहीं हो जाएगा? क्योंकि सरकार ने इतनी सपोर्ट दे दी है ना, तो जो प्रोडक्ट था वो हो गया सस्ता। इस चक्कर में क्या हुआ? इस चक्कर में दूसरी कंट्रीज के जो सामान थे वो बिकने बंद हो गए। मान लो ब्राजील का सामान बिकना बंद हो गया, है कि नहीं? क्योंकि ब्राजील का प्रोडक्ट महंगा होगा। तो यहाँ पर ना डब्ल्यूटीओ के अंदर कंप्लेंट्स गई कि इंडिया की जो MEIS स्कीम है ना, ये ठीक नहीं है, यहाँ पर ज़रूरत से ज़्यादा उनको फ़ायदा दिया जा रहा है एक्सपोर्टर्स को। तो फिर हमने क्या किया, फिर हमने इस स्कीम को हटा दिया, इस स्कीम को हटा दिया, MEIS स्कीम को, merchandise export from India scheme. इसकी जगह एक नई स्कीम लेकर आए, RODTEP, remission of duties and taxes on exported product. अब ये अपने आप में ना डब्ल्यूटीओ के साथ कंप्लायंट है। यहाँ पर अब किसी भी कंट्री को कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि डब्ल्यूटीओ के रूल्स और नॉर्म्स के हिसाब से हम यहाँ पर काम कर रहे हैं। तो गवर्नमेंट ने क्या बोला है ना अभी कि हम यहाँ पर जो सपोर्ट वगैरह प्रोवाइड कर रहे थे इसको एक्सटेंड कर रहे हैं। देखो सपोर्ट ना अलग-अलग तरह से हो सकती है, जैसे फॉर एग्जांपल कि किस तरह से उनको ना जो टैक्सेस, ड्यूटीज या लेवीज हैं, इस तरह के टैक्सेस, ड्यूटीज वगैरह को उनको रीइम्बर्स कर दिए जाए। ठीक है, पहले जो R E I, M E I S था ना, उसमें ज़्यादा कुछ बेनिफिट्स होते थे, वो डब्ल्यूटीओ के साथ कंप्लायंट नहीं थे, पर ये वाले अब डब्ल्यूटीओ के साथ कंप्लायंट है। प्लस साथ ही साथ इनको जो क्रेडिट ड्यूटी स्क्रिप्ट है कुछ केसेस में वो भी मिलती है कि मान लो इन्होंने कुछ एक्सपोर्ट किया तो उसके बदले में हमने कागज़ का टुकड़ा दे दिया, इस कागज़ के टुकड़े की वैल्यू है सौ रुपये। कल को हो सकता है इन पर्टिकुलर जो वैभव भाई साहब है ये कुछ हो सकता है कल को बाहर से कुछ इंपोर्ट भी कराएं, तो कुछ इंपोर्ट करवाएंगे ना तो उनको ये कागज़ का टुकड़ा दिखा देंगे तो उनको सौ रुपया माफ हो जाएगा जो उनको इंपोर्टर को ड्यूटी देनी पड़ती थी। तो इस तरह के कुछ बेनिफिट्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो आपको ना एक थोड़ा सा बस आइडिया होना चाहिए क्योंकि काफी टेक्निकल स्कीम है ये। तो remission of duties and taxes on exported product scheme, ये स्कीम किसके साथ लिंक्ड है आपको अब आइडिया हो चुका है। इस तरह के कोई भी टैक्सेस, कोई भी ड्यूटी, इन सभी का इनको रिफंड मिल जाए, पहले जो कि रिफंड नहीं होता था, ठीक है, तो या फिर रिफंड नहीं मिल पा रहा था, वो सारी चीज़ें भी देखी गई हैं। तो ministry of commerce and industry इसके साथ इन्वॉल्व है, ये बात आपको डेफिनेटली नहीं भूलनी है। तो यहाँ पर अलग-अलग तरह के बेनिफिट्स यहाँ पे मिलते हैं, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो इस स्कीम का एक बेसिक आइडिया आपको रखना है, बहुत डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि काफ़ी टेक्निकल ये अपने आप में मुद्दा फिर बन जाएगा। उसी तरह से एक छोटी सी और चीज़ है जी आई एस या जी एस आई, ठीक है, जी आई एस नहीं G S I, global security initiative. दरअसल में ना जो चाइना के जो वहाँ के प्रेसिडेंट हैं जी जिनपिंग, उनके ना कुछ इनिशिएटिव्स आए हैं सामने। उनका क्या नाम है, जैसे global security initiative, global development initiative, global civilization initiative, इस तरह की चीज़ें आ रही हैं। यहाँ पर कुछ नहीं है, देखो चाइना कोशिश करता रहता है कहीं ना कहीं जो वेस्ट की चीज़ें हैं ना उनको कहीं ना कहीं टैकल कर पाए। तो यहाँ पर जो यूएसए का रोल है एशिया के अंदर, उसको डीलेजिटिमाइज करने के लिए और चाइना को आगे बढ़ाने के लिए ये इस तरह के इनिशिएटिव स्टार्ट हुए हैं। अब यहाँ पर ना अभी नेपाल के जो प्राइम मिनिस्टर हैं पुष्प कमल दहल जी, जो प्रचंड के नाम से भी जाने जाते हैं, वो चाइना गए। तो उन्होंने क्या बोला कि ठीक है यार, हम चलो global development initiative, global civilization initiative ये अच्छे लग रहे हैं, पर हम ना आपका ये जो ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव है इसका पार्ट बिल्कुल नहीं बनेंगे।
गेटिंग द पॉइंट. तो ये एक तरह से आप ऐसा भी कह सकते हो कि जो नेपाल है ना, एक तरह से बैलेंसिंग एक्ट कर रहा है चाइना के साथ भी, इंडिया के साथ भी, दोनों के साथ मतलब कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है। इंडिया का वो भी देखने को मिलता है यहाँ पे स्कोप भी, क्योंकि रीजन बीइंग अगर नेपाल इसका पार्ट बन जाता है ग्लोबल सिक्योरिटी का, तो कहीं ना कहीं हम ये मान सकते हैं कि नेपाल थोड़ा सा ज़्यादा क्लोज जा रहा है चाइना के, बट ऐसा यहाँ पे नहीं देखने को मिला। तो इंडिया का भी जो एक्सपेक्ट है ना, वो जो स्कोप है वो काफ़ी अच्छा यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो ये ध्यान में रखना है, ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव हो गया, डेवलपमेंट इनिशिएटिव हो गया, सिविलाइजेशन इनिशिएटिव हो गया, ये चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो ये कुछ क्वेश्चन है मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, ठीक है ना। यूएन जनरल असेंबली आप आई होप आप आंसर कर पाओगे, रीजन बीइंग कि अभी काफी दिन से हम डिस्कशन कर भी रहे हैं उसके रिगार्डिंग, बाकी तो आज ही हमने डिस्कस किए, तो इसका मुझे आप नीचे कमेंट्स में आंसर बताइएगा। न्यू एजुकेशन पॉलिसी के रिगार्डिंग एक क्वेश्चन मैंने आपको दिया है, इसका मुझे आप आंसर बताना, और साथ ही साथ साउथ चाइना सी के साथ बॉर्डर किन कंट्रीज का टच होता है, एक मुझे ये भी आप चीज बताना। इसके साथ में ना एक छोटा सा एक पॉइंट था, मैं बता दूं, यहाँ पर ना R O D T E P के अंदर अगर मैं बात करूं, यहाँ पर ना ये सभी मैन्युफैक्चरर्स और मर्चेंट एक्सपोर्टर्स के लिए ओपन है। यहाँ पर ध्यान रखना, कई बार ना क्वेश्चन यूपीएससी पूछ लेता है कि यहाँ पर कुछ लिमिट लगाई हुई है, पर एक्चुअल में ऐसी कोई भी लिमिट नहीं है। कई बार होता है ना कि 100 करोड़ तक ही आपको बेनिफिट्स मिलेंगे, 200 करोड़ तक ही बेनिफिट्स मिलेंगे, नहीं, यहाँ पर कोई भी थ्रेशोल्ड नहीं है, कोई भी टर्नओवर की कोई भी थ्रेशोल्ड नहीं है। हर किसी एक्सपोर्टर को, हर इनको मर्चेंट एक्सपोर्टर्स को, मैन्युफैक्चरर्स को यहाँ पे बेनिफिट्स है, देयर इज नो थ्रेशोल्ड। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था, तो ये भी आपको समझ आ गया होगा। तो इसके मुझे आप आंसर बताना, न्यू एजुकेशन पॉलिसी का भी और साउथ चाइना सी के साथ किसका बॉर्डर टच होता है, इसका मुझे आप नीचे कमेंट्स में आंसर बताना। कल जो टॉपिक डिस्कस किए थे उसका एक बार क्विकली आंसर डिस्कस कर लेते हैं। एक था क्या, जियो स्पेशल इंटेलिजेंस, क्या यहाँ पर जो चीज़ होती है उसमें development, implementation and evaluation of digital twins के रिगार्डिंग, बिल्कुल सही बात है, कल हमने डिजिटल ट्विंस काफी डिटेल में हमने पढ़ा भी था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ट्रू, इसका आंसर हो जाएगा। दूसरे स्टेटमेंट की बात करें, ओसिरिस रेक्स क्या ये सन को स्टडी करेगा? नहीं, वो तो आदित्य एल वन था, ठीक है ना। यहाँ पर ओसिरिस रेक्स का तो जो बेनू एस्ट्रॉइड था उसको यहाँ पे स्टडी किया गया उसके द्वारा, तो ये सेकंड स्टेटमेंट आपकी फॉल्स हो जाएगी। स्कारबोरो शोल की बात करें तो क्या अटलांटिक ओशन के अंदर लार्जेस्ट शोल है? नहीं, ये तो आपको साउथ चाइना सी के अंदर देखने को मिलते हैं, तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट भी आपकी गलत हो जाएगी। आगे चलें, कल मैंने कॉलेजियम सिस्टम के बारे में हल्का सा जिक्र किया था, इसको आप समझ भी लेते हैं कि आखिर कॉलेजियम सिस्टम का मुद्दा होता क्या है। देखो एक्चुअल में क्या हुआ ना कि हमारे जो, जो जैसे जो जुडिशरी है, जो जजेस हैं, इनको अपॉइंट कौन करेगा, तो ये तो हमारे ना कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि इनकी अपॉइंटमेंट करी जाएगी प्रेसिडेंट साहब के द्वारा, ठीक है ना। पर साथ में एक वर्ड है, वो है कि यहाँ पर ना ये कंसल्ट करेंगे। कंसल्ट किसको करते हैं ये? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के। तो यहाँ पर ना ये क्वेश्चन उठ गया, क्या क्वेश्चन उठ गया कि ये कंसल्टेशन का मतलब क्या होता है, क्या सिर्फ बात करनी है या फिर इनका बात माननी भी है? कहने का मतलब क्या आखिरी फैसला कौन लेगा, क्या वो प्रेसिडेंट साहब लेंगे या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया लेंगे? मतलब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया तो इनको एडवाइस देंगे ना, आखिरी फैसला किसका होगा? मान लो प्रेसिडेंट ना माने तो एक्चुअल में क्या हुआ ना, एक फर्स्ट जजेस केस हमें देखने को मिलता है। उस केस में क्या डिसाइड होता है, जुडिशरी क्या बोलती है, वो बोलती है कि आखिरी फैसला ना प्रेसिडेंट साहब के पास ही है, मतलब बेसिकली एग्जीक्यूटिव के पास ही फैसला है। Chief justice of India advice देंगे उनको कि हाँ यार आप ऐसा कर लो, इस बंदे को अपॉइंट कर दो, पर आखिरी फैसला कौन करेगा, वह एग्जीक्यूटिव ही करेगा। फिर सेकंड जो होता है कुछ सालों के बाद, एक्चुअली में ये 1981 का केस है। फिर 1993 के अंदर क्या आता है, हमारा सेकंड जजेस केस हमें देखने को मिलता है। इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर ये जो कंसल्टेशन वर्ड है ना, इसको वो इंटरप्रेट किया जाता है कि नहीं, इसका मतलब है कंकरेंस, यानी कि पॉइंट क्या है, इसका मतलब ये है कि अगर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने कोई चीज बात बोल दी तो वो प्रेसिडेंट साहब को माननी पड़ेगी। एक्चुअल में ना यहाँ पे कोलिजियम का जन्म होता है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया नहीं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ ही साथ दो सीनियर मोस्ट जजेस जो होंगे ना, वो यहाँ पर प्रेसिडेंट साहब को बताएंगे और जो उन्होंने बात कर दी वो उनको माननी पड़ेगी। तो यहाँ पर आप नोटिस कर रहे हो, यहाँ पर प्राथमिकता किसको मिलने लगी, आपकी जुडिशरी को मिलने लगी। फिर थर्ड जजेस केस एक आता है, वो आता है 1998 के अंदर। इसमें क्या होता है ना, इसमें आपका जो कोलिजियम है इसको थोड़ा एक्सपेंड कर दिया जाता है। यहाँ पर बोला जाता है कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया तो है ही है, उनके साथ चार जो सीनियर मोस्ट जजेस होंगे ना वो यहाँ पर डिसाइड करेंगे। तो ये पूरा एवोल्यूशन है। तो आज के टाइम के ऊपर क्या हो रहा है, जजेस ही हैं आपके जो कहीं ना कहीं फैसले ले रहे हैं, जो chief justice of India plus four senior most जजेस। तो ये चीज आपको थोड़ी पता होनी चाहिए। तो पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इसकी कोई जगह नहीं है, ये बात बिल्कुल ठीक है। दूसरा कह रहा है कि यहाँ पर थ्री जजमेंट्स के अंदर इसका जेनेसिस है, बिल्कुल ठीक बात है, जिनको हम थ्री जजेस केस के नाम से भी जानते हैं। तो इसने पूछा था कौन से करेक्ट है, दोनों को दोनों यहाँ पे आपको करेक्ट है, तो option C will be the right answer. उसी तरह से एक टाइगर सेंसस के रिगार्डिंग मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, तो टाइगर सेंसस की अगर हम बात करें तो क्या हर पांच साल के बाद होता है? नहीं, ये होता है आफ्टर एवरी फोर ईयर्स, तो पहला गलत हो जाएगा। दूसरा कह रहा है कर्नाटका के अंदर सबसे ज्यादा टाइगर्स हैं, नहीं, एक्चुअल में ना मध्य प्रदेश के अंदर है। जब ना इसका टाइगर सेंसस आया था तो आई डोंट नो किसी, I think if I am correctly saying, तो शायद ज्योतिरादित्य सिंधिया जी हैं या कोई और था, उनके बहुत पॉपुलर मतलब uh, किसी uh, किसी पॉपुलर लीडर ने बोला था कि टाइगर अभी जिंदा है, ठीक है ना, तब उस टाइम के ऊपर उन्होंने ऐसी बात बोली थी। तो एक्चुअली मध्य प्रदेश के अंदर सबसे ज्यादा टाइगर है, इसके आप याद भी रख सकते हो कि कौन सी स्टेट के अंदर सबसे ज्यादा टाइगर आपको देखने को मिलते हैं। उसी तरह से हम बात करूं कॉर्बेट नेशनल पार्क उत्तराखंड, यहाँ पर सबसे ज्यादा टाइगर्स हैं, तो हाँ जी नेशनल पार्क की अगर हम बात करें तो बिल्कुल कॉर्बेट नेशनल पार्क ही है, ठीक है। लगभग आपको 260 टाइगर्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं कॉर्बेट नेशनल पार्क के अंदर। उसके बाद आपका बांदीपुर हो गया, ठीक है, बांदीपुर तो मैं कुछ साल पहले गया भी था, लगभग यहाँ पे 150 टाइगर्स देखने को मिलते हैं। उसके बाद नागरहोल हो गया, वहां पर 141 आपको देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे अगर स्टेट्स की बात करें तो मध्य प्रदेश तो मैंने आपको बताया ही बताया, उसके बाद दूसरे नंबर पे कर्नाटका है, तीसरे नंबर पे आपका उत्तराखंड हो जाएगा। पूछा क्या था नॉट करेक्ट के बारे में, पहले दो नॉट करेक्ट है, तो option A one and two only will be the right answer. तो दोस्तों अगर आपको आज के लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel P W only S official पर जाके इस लेक्चर की पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। आई होप आज का लेक्चर आपको अच्छे समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.